इस वीडियो में अपने बात करेंगे अगद तंत्र का इंपॉर्टेंट टॉपिक। सबसे पहले इसका introduction, फिर विष के बारे में पढ़ेंगे और फिर स्थावर और जांगम विष के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसका introduction. तो देखो, आचार्य सुश्रुत सुश्रुत जी ने आयुर्वेद के आठ अंगों में अगद तंत्र को छठे नंबर पर रखा है। इंपॉर्टेंट है, छठे नंबर पर पोजीशन होती है आयुर्वेद के आठ अंगों में अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार। ठीक है, तो आयुर्वेद के आठ अंग कौन कौन से है? शल्य तंत्र, शालाक्य तंत्र, काय चिकित्सा, भूत विदा, कौमार भृत्य, अगद तंत्र, रसायन और वाजीकरण। तो आयुर्वेद के आठ अंगों में अगद तंत्र को छठे नंबर पर रखा है आचार्य सुश्रुत जी ने। फिर बात करते हैं अगद तंत्र की व्युत्पत्ति। तो देखो, ए प्लस गद प्लस तंत्र। तो तंत्र क्या होता है? त्रायते शरीरम अनेन इति तंत्रम, जिसके द्वारा शरीर की रक्षा की जाए उसको बोलते हैं तंत्र। और अगद, ए प्लस गद, ए यानी अब्सेंट और गद यानी व्याधि या फिर रोग, तो मतलब रोग रहित, निरोग है ना, इसको बोलते हैं अगद। गद, गद धातु और अच प्रत्यय से बनता है गद शब्द। फिर विष नाश करने का विज्ञान, इसको बोलते हैं अगद। ए प्लस गद, ए यानी अब्सेंट, गद यानी व्याधि या फिर रोग। अब देखो, आचार्य सुश्रुत के अनुसार अगद तंत्र की परिभाषा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आचार्य सुश्रुत के अनुसार। तो देखो, कोई भी या तो स्थावर विष हो गया या जांगम विष हो गया या फिर कृत्रिम विष हो गया, इनके कारण शरीर में जो सिम्टम होते हैं उनको अपन पहचानेंगे और उन सिम्टम का अपन फिर ट्रीटमेंट करेंगे, उनका इलाज करेंगे। इस शाखा को बोलते हैं अगद तंत्र। तो विष के सिम्टम को पहचानेंगे अपन और उनका ट्रीटमेंट करेंगे, उसको बोलते हैं अगद तंत्र। तो देखो, ये कोटेशन इंपॉर्टेंट है। अगद तंत्राणाम सर्प कीट लूता मूसकादि दष्ट विष व्यंजनाट विविध विष संयोगोप समनाट च। तो सर्प, कीट, लूता और मूसक, इनके काटने से विष लक्षणों को पहचानने के लक्षण उनको पहचानेंगे तथा अनेक प्रकार के स्वाभाविक, कृत्रिम और संयोग विष से उत्पन्न विकारों के समन का वर्णन जिस तंत्र में मिलता है उसको बोलते हैं अगद तंत्र। तो सिम्टम को पहचानेंगे अपन और फिर उनका ट्रीटमेंट करेंगे, उसको बोलते हैं अगद तंत्र। और सुश्रुत के अनुसार यह quotation very very important. Next बात करते हैं अगद तंत्र का इतिहास। तो देखो, सबसे पहले आचार्य सुश्रुत, आचार्य सुश्रुत ने विष का वर्णन कहाँ पे किया है? संपूर्ण कल्प स्थान में। फिर आचार्य चरक जी ने विष का वर्णन चिकित्सा स्थान में किया है, अध्याय तेईस विष चिकित्सा और अध्याय चौबीस मदाते चिकित्सा। ठीक है, तो चिकित्सा स्थान में विष चिकित्सा अध्याय तेईस और मदाते चिकित्सा अध्याय चौबीस में चरक जी ने विष का वर्णन किया है। फिर अष्टांग हृदय ने उत्तर तंत्र में पैंतीस से अड़तीस अध्याय में। फिर अब देखो ऋग्वेद में विष का प्रयोग, वत्सनाभ, वत्सनाभ का तीर पर प्रयोग, और फिर रामायण में सर्पदंश में वन औषधि का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो यह पढ़ा अपन ने अगद तंत्र का इतिहास। अब बात करते हैं इसके प्रयोजन की। तो देखो अगद तंत्र के दो प्रयोजन है, कौन कौन से? एक तो स्वस्थ व्यक्ति की विष, विष से रक्षा करना, और दूसरा है अगर उसने विष ले लिया तो उसको मतलब विष मुक्त करना। ठीक है, तो एक तो देखो स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की विष के प्रभाव से रक्षा करना, और विषग्रस्त व्यक्ति को अगर विष इंटेक कर लिया है ना तो विष मुक्त कर आरोग्य प्रदान करना। तो ये दो प्रयोजन हो गए विष के, अगद तंत्र के। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपने विष की व्युत्पत्ति। तो देखो विष प्लस क बराबर विष, जो शरीर में जाकर शीघ्रता से व्याप्त हो जाए उसको बोलते हैं विष। ठीक है, देखो विष के गुण और ओज के गुण, विष के गुण भी दस होते हैं और ओज के गुण भी दस होते हैं, है ना, दोनों के गुण एकदम अपोजिट होता है। विष ओज को नष्ट करता है। ठीक है, तो देखो विष की ये व्युत्पत्ति हो गई, शरीर में जाकर शीघ्रता से व्याप्त हो जाए उसको बोलते हैं विष। फिर विष की निरुक्ति देखो, जो द्रव्य विषाद उत्पन्न करे, विषाद उत्पन्न करे उसको बोलते हैं विष। और अब बात करते हैं विष की परिभाषा। तो देखो यह कोटेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इससे पहले अपन ने पढ़ा था अगद तंत्र की परिभाषा आचार्य सुश्रुत के अनुसार, वो श्लोक भी इंपॉर्टेंट है, और विष की परिभाषा का यह कोटेशन भी इंपॉर्टेंट है। विष क्या होता है? जो रस आदि धातु को दूषित करे, है ना, रस आदि धातु को दूषित करे उसको बोलते हैं विष, जिसके कारण व्यक्ति की डेथ हो जाए उसको बोलते हैं विष। तो देखो देहम प्रविश्य यद द्रव्यम दूषित्वा रसादिकान स्वास्थ्य प्राणहरम च स्यात् तद द्रव्यम विषम उच्यते। ठीक है, तो जो शरीर में प्रवेश करके रस आदि धातु को दूषित करे या स्वस्थ व्यक्ति के प्राणों को हर ले उसको बोलते हैं विष। नेक्स्ट बात करते हैं विष के पर्याय, है ना, तो जो रस आदि धातु को दूषित करे उसको बोलते हैं अपन विष। बस इतना सा याद करना है। विष के पर्याय स्वेड़, गरल और कालकूट, ये तीन पर्याय याद करना है। फिर विष की उत्पत्ति कैसी होती है, तो देखो विष की उत्पत्ति कैसे हुई, जब है ना देवता और दानव अमृत प्राप्ति के लिए समुद्र मंथन कर रहे थे, है ना, समुद्र मंथन कर रहे थे ना, तो अमृत से पहले विष की उत्पत्ति हुई और वो विष जब पृथ्वी पर गिरा तो अलग अलग विष के type, जैसे स्थावर विष हो गया, जांगम विष हो गया, उनकी उत्पत्ति हुई। ठीक है, तो अमृत प्राप्ति के लिए देवता और दानव समुद्र मंथन कर रहे थे, तो अमृत से पूर्व विष की उत्पत्ति हुई। उस विष की कुछ बूंद धरती पर गिरी, जिसके कारण स्थावर और जांगम विष की उत्पत्ति हुई, है ना, स्थावर और जांगम विष। अब बात करते हैं विष के गुण, तो ये मैंने बता दिया, विष के गुण होते हैं दस और ओज के गुण भी होते हैं दस, बट दोनों के अपोजिट एकदम। तो विष के गुण आचार्य सुश्रुत ने भी दस बताए हैं और आचार्य चरक ने भी विष के गुण दस बताए हैं। अब आचार्य चरक के अनुसार विष के दस गुण कौन कौन से हैं? लघु, रुक्ष, आसु, विशद, व्यवायी, तीक्ष्ण, विकासी, सूक्ष्म, उष्ण और अनिर्देश्य रस। ये दस गुण होते हैं विष के। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है ये वाला अनिर्देश्य रस, तो यह बताया है आचार्य चरक ने, है ना, विष का अनिर्देश्य रस, यह गुण किसने बताया है? आचार्य चरक जी ने, यह इंपॉर्टेंट है। फिर बात करते हैं ओज की। तो देखो यहाँ पे अपन ओज क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने बताया था कि विष और ओज के गुण एकदम अपोजिट होता है। विष है ना ओज को नष्ट करता है, ठीक है, विष के गुण अपोजिट होते हैं ओज के, इसीलिए अपन यहाँ पे ओज को पढ़ेंगे। तो देखो ओज की ये डेफिनेशन आचार्य सुश्रुत के अनुसार इंपॉर्टेंट है। इससे पहले अपन ने पढ़ा था विष की परिभाषा, वो भी इंपॉर्टेंट है, है ना। और इससे पहले अपन ने पढ़ी थी आचार्य सुश्रुत के अनुसार अगद तंत्र की परिभाषा, अगद तंत्राणाम सर्प कीट लुता मुस्कादि दष्ट विष व्यंजनार्थ विविध विष संयोगोपशमनार्थ च, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये तीनों कोटेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ओज क्या होता है? रस से शुक्र धातु के उत्कृष्ट सार भाग को, है ना, रस से शुक्र धातु के उत्कृष्ट सार भाग को क्या बोलेंगे? ओज बोलेंगे, है ना। और इसके अपोजिट अपन ने विष की परिभाषा पढ़ी थी, रस आदि धातु को दूषित करे उसको बोलते हैं विष, ठीक है। तो ओज देखो, तत्र रसादि नाम शुक्रांता नाम धातु नाम यत परम तेज स्तत् खलव ओज तदेव तदेव बलम इत्युच्यते। तो रस से शुक्र धातु के उत्कृष्ट सार भाग को अपन ओज बोलते हैं, और यह है सुश्रुत के अनुसार। और देखो इसको बल भी बोलते हैं, very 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 important. तो ओज को बल किसने बोला है? आचार्य सुश्रुत जी ने। और देखो ओज और बल में अंतर बताया है डलन जी ने, ठीक है। तो ओज को बल बोला है सुश्रुत ने और इन दोनों में अंतर बताया है डलन ने। और विष के गुण अपोजिट होते हैं ओज के गुण से, ठीक है।
अब ओज के गुण भी दस होते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। गुरु, शीत, मृदु, सलक्ष, बहल, मधुर, स्थिर, प्रसन्न, पिछिल और स्निग्ध, ओजो दस गुणम स्मृतम। तो ओज के ये दस गुण और विष के दस गुण, very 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 important. फिर बात करते हैं अपन विष का पंचभौतिक। तो देखो कोई भी द्रव्य हो चाहिए, सर्वद्रवम पंचभौतिकम अस्मिन अर्थे, कोई भी द्रव्य हो वो पांच महाभूत से मिलके बना होता है। तो विष भी है ना पंच महाभूत से मिलके बना हुआ होता है। तो देखो विष की उत्पत्ति होती है जल से, तो ये जल महाभूत हो गया। विष, विष का उष्णवीर्य है ना, इसमें अग्नि महाभूत होता है, और विष का बाहर भी होगा तो ये पृथ्वी गुण यानी पृथ्वी महाभूत हो गया। विष में आंसू गुण भी हुआ है तो यह वायु का गुण हो गया। और विष में सूक्ष्म गुण भी होता है, यह अपन ऊपर पढ़ के आए हैं। विष के दस गुण सूक्ष्म भी होता है, उष्ण भी होता है, ठीक है, तो यह आकाश गुण हो गया। तो यह हो गए विष के पंचभौतिकत्व। नेक्स्ट बात करते हैं अपन विष की घातकता। तो देखो कोई भी ऐसा पॉइजन जिसमें विष के दस के दस गुण होते हैं वो सबसे घातक होता है, है ना, उससे तुरंत डेथ हो जाती है। तो जो विष सभी दस गुणों से युक्त होता है वह सद्य प्राणहर होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं विष की गति। तो देखो जांगम विष की गति नीचे की ओर और स्थावर विष की गति होती है ऊपर की ओर। इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना। जांगम विष की गति नीचे की ओर अधोभाग और स्थावर विष की गति होती है ऊपर की ओर। देखो श्लोक में स्थावर विष को मूलजम बोला है, मूलजम, तो मूलजम स्थावर विष ही होता है। तो स्थावर विष की गति होती है ऊपर की ओर। नेक्स्ट बात करते हैं एक्शन ऑफ पॉइजन, है ना, विष की क्रियाविधि। तो देखो सबसे पहले विष है ना शरीर में इंटर करेगा, इंटर करने के बाद में सबसे पहले रक्त धातु को दूषित करेगा। Very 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 important, रस नहीं होगी, रक्त धातु है, ठीक है। तो सबसे पहले रक्त धातु को दूषित करेगा, बाद में त्रिदोष, त्रिदोष और सभी आशयों को दूषित करेगा, त्रिदोष और सभी आशयों को दूषित करेगा, फिर हृदय में प्रवेश करेगा और फिर पेशेंट की डेथ हो जाएगी। तो सबसे पहले रक्त धातु दूषित होगी, फिर त्रिदोष और आशय ये दोनों साथ में दूषित होंगे, फिर विष हृदय में प्रवेश करेगा और हृदय में प्रवेश करने के बाद में पेशेंट की डेथ हो जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं अपने विष के वेग। तो देखो विष के वेग क्या होते हैं, मैंने बोला था कि विष के गुण और ओज के गुण एकदम अपोजिट होते हैं, है ना। तो विष है ना ओज को नष्ट करता है, मतलब सबसे पहले रस से रक्त, रक्त से मांस, मांस से मेद, मेद से अस्थि, अस्थि से मज्जा, मज्जा से शुक्र में जाएगा विष, है ना। शुक्र में जाने के बाद में ओज में जाएगा, है ना। तो पहले धातु में जाएगा फिर ओज में, ओज को नष्ट करेगा। तो देखो विष जब एक धातु से दूसरी धातु में प्रविष्ट होता है तब विष का एक वेग होता है, ठीक है, विष का वेग।
एक धातु से दूसरी धातु में जाता है ना, तब विष का वेग एक वेग होता है। और देखो विष के वेग है ना, यह पढ़ा अपन ने विष के वेग की परिभाषा। अब विष के वेग, तो सुश्रुत ने विष के वेग बताए हैं सात और चरक ने विष के वेग बताए हैं आठ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स से सुश्रुत, स से सात। सुश्रुत ने विष के वेग बताए हैं सात और चरक जी ने विष के वेग बताए हैं आठ। तो आचार्य चरक जी के अनुसार स्थावर विष के वेगों के बारे में पढ़ेंगे अपन। आचार्य चरक ने है ना स्थावर विष के आठ वेग बताए हैं, उनके बारे में अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले प्रथम वेग देखो, प्रथम वेग में रस धातु की विकृति देखने को मिलती है और पेशेंट में क्या क्या सिम्टम्स होंगे, तृष्णा, मोह, दांत खट्टे होना, लार गिरना, वमन और कल्म, यह सिम्टम देखने को मिलते हैं पेशेंट में जब विष का प्रथम वेग होता है और इसमें रस धातु की विकृति देखने को मिलती है। फिर विष का द्वितीय वेग, तो इसमें रक्त धातु की विकृति देखने को मिलेगी और इसमें विवरणता, चक्कर, कंपन, मूर्छा, जृंभाई, चुनचुनाहट और तमक श्वास, यह सिम्टम देखने को मिलते हैं। और देखो यह तमक श्वास very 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 important, तमक श्वास विष के वेग के दू, दूसरे वेग में देखने को मिलता है, है ना, तो दूसरे वेग में देखने को मिलता है तमक श्वास, यह सिम्टम। फिर तीसरा वेग देखो, तो इसमें मांस धातु की विकृति होती है और मंडल, कुष्ठ, सवयतु और कोट, ये सिम्टम देखने को मिलते हैं। फिर चौथा वेग, तो इसमें वातादि दोष मतलब त्रिदोष की विकृति देखने को मिलती है। वातादि मतलब वात, पित्त एंड कफ, और इसमें क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे, दाह, छर्दी, अंगशूल और मूर्छा। फिर विष का पांचवा वेग, तो इसमें दृष्टिमंडल की विकृति देखने को मिलती है और सिम्टम क्या देखने को मिलेंगे, आंखों के आगे अंधकार, तम प्रवेश, प्रत्येक वस्तु का नीलावरण का दिखाई देना, ठीक है। तो तम प्रवेश, आंखों के आगे अंधकार, यह पांचवें वेग में देखने को मिलता है, जबकि तमक श्वास यह दूसरे देख दूसरे वेग में देखने को मिलता है। और एक वातादि दोष, त्रिदोष की विकृति, यह चौथे वेग में देखने को मिलता है। फिर बात करती है छठा वेग, तो इसमें हिक्का यह सिम्टम देखने को मिलेगा। सातवें वेग में स्कंद भंग होना और आठवें वेग में पेशेंट की डेथ हो जाएगी। तो यह पढ़े अकॉर्डिंग चरक, चरक जी के अनुसार स्थावर विष के वेग किस किस की विकृति होती है और पेशेंट में क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, अब देखो पक्षियों में विष के वेग होते हैं तीन आचार्य चरक के अनुसार, और पशुओं में विष के वेग होते हैं चार आचार्य चरक के अनुसार। तीन कौन कौन सी है?
प्रथम प्रथम वेग में उद्विगन देखने को मिलेगा, दूसरे वेग में चक्कर आना, तीसरे वेग में अंग प्रत्यंग ढीले और फिर डेथ हो जाती है। और पशुओं में विष के चार वेग देखो, प्रथम वेग में पीड़ा, चक्कर आना, दूसरे वेग में कंपन, तीसरे वेग में निष्क्रियता, भोजन के प्रति उदासीन होना, चौथे वेग में श्वास गति में वृद्धि और फिर डेथ हो जाएगी। ठीक है, तो पक्षियों में विष के वेग इसमें तीन होते हैं और पशुओं में विष के वेग होते हैं चार, है ना। और आचार्य सुश्रुत के अनुसार विष के वेग सात और आचार्य चरक के अनुसार विष के वेग होते हैं आठ। और तमक श्वास यह सिम्टम देखने को मिलता है दूसरे वेग में, ठीक है। वातादि दोष की विकृति यह सिम्टम यह देखने को मिलता है चौथे वेग में, ठीक है। और हिक्का यह देखने को मिलता है छठे वेग में। नेक्स्ट बात करते हैं, अब देखो अपन ने है ना यह पढ़ लिया, यह पढ़ने के बाद में देखो नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन विष का वर्गीकरण। तो देखो आचार्य सुश्रुत के अनुसार विष के दो भेद बताए गए हैं, स्थावर विष और जांगम विष। बाद में है ना तीन भेद बता दिए, एक कृत्रिम विष को भी शामिल कर लिया, तो कृत्रिम विष बताया है आचार्य सुश्रुत ने। फिर चरक ने, आचार्य चरक जी चरक जी ने भी विष के दो भेद बताए हैं, स्थावर विष और जांगम विष। बाद में तीसरा वेग एक और बताया, गर संयोगज। तो कृत्रिम विष तो बताया है तीसरा वेग, सॉरी तीसरा भेद सुश्रुत ने, और गर संयोजक गर संयोग संयोगज यह बताया है तीसरा आचार्य चरक जी ने। फिर देखो स्थावर विष के अधिष्ठान होते हैं दस और जांगम विष के अधिष्ठान होते हैं सोलह। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। स्थावर विष के अधिष्ठान दस और जांगम विष के अधिष्ठान सोलह, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन स्थावर विष के दस अधिष्ठान कौन कौन से हैं। तो मूल, पत्र, फल, पुष्प, त्वक, क्षीर, सार, निर्यास, धातु, ये याद करना है ना, धातु और कंद। तो ये दस स्थावर विष के अधिष्ठान। फिर जांगम विष के अधिष्ठान होते हैं सोलह, है ना। देखो चरक सूत्र स्थान एक, उसमें मूलिनी द्रव्य सोलह और फलिनी द्रव्य उन्नीस। इसी प्रकार यह भी तुमको याद करना है, स्थावर विष के अधिष्ठान दस, जांगम विष के अधिष्ठान सोलह। सोलह कौन कौन सी है? दृष्टि, निश्वास, दंष्ट्रा, नक, मूत्र, पुरुष, शुक्र, लाला, आर्तव, मुख, संदस, विसर्जित यानी गुद्दा, तुंडास्थि, पित्त, सूख और सौ। यह सोलह अधिष्ठान जांगम विष के और स्थावर विष के अधिष्ठान होते हैं दस। नेक्स्ट बात करते हैं स्थावर विष के लक्षण, है ना। स्थावर विष के क्या क्या अपन को सिम्टम देखने को मिलेंगे पेशेंट में। तो ज्वर, हिक्का, दंतहर्ष, जकड़ाहट, मुख से फेन, वमन, अरुचि, श्वास और मूर्छा, ये सिम्टम देखने को मिलेंगे स्थावर विष। और फिर जांगम विष के क्या क्या लक्षण? निंद्रा, तंद्रा, कल्म, दाह, पाक, लोमर्स, सोप और अतिसार। तो अतिसार देखने को मिलता है जांगम विष में, यह इंपॉर्टेंट है। फिर बात करते हैं विष संकट। तो देखो विष संकट का मतलब है कि विष को बढ़ाने वाले फैक्टर कौन कौन से हैं। तो देखो पित्त प्रकृति, अगर किसी व्यक्ति की पित्तज प्रकृति है तो उसमें विष का प्रभाव ज्यादा देखने को मिलेगा। ग्रीष्म काल में अन्न, कटु और तिक्त अन्न, यह भी है ना विष के प्रभाव को बढ़ाएगा। फिर अगर पित्त दोष है तो, और फिर दूष्य रक्त है तो, भूख और प्यास, यह सब है ना विष को, विष के प्रभाव को बढ़ाने वाले फैक्टर होते हैं। फिर विष समन मतलब विष का प्रभाव कम करने वाले, तो एक तो अगस्त्य तारा, अगस्त्य नक्षत्र के उदय होने के बाद, अगस्त्य तारा के तारा होता है उसका उदय होने के बाद, और एक वर्षा ऋतु के समाप्त होने पर विष का प्रभाव अपन को कम देखने को मिलेगा। जबकि यह कंडीशन है जो विष के प्रभाव को बढ़ाएगी। जो अगस्त्य अगस्त्य तारा या अगस्त्य नक्षत्र है वो उदय होने पर विष का प्रभाव थोड़ा कम हो जाता है। फिर बात करते हैं विष के अवचारण के माध्यम मार्ग, है ना। तो देखो अवचारण के मार्ग है और अवचारण के माध्यम। मार्ग मतलब कौन कौन सा रूट है, है ना। जैसे मुख के द्वारा अपने विष को दे सकते हैं, श्वसन के द्वारा, और एक्सटर्नल एप्लीकेशन, है ना, यह मार्ग हो गई, रूट हो गया। जबकि माध्यम विष को किस किस में मिलाकर, जैसे अपन भोजन में मिलाकर विष को दे सकते हैं, तो वो हो गया माध्यम और यह मार्ग। तो विष के अवचारण के मार्ग कौन कौन से हो जाएंगे? मुख द्वारा, ओरल रूट के, ओरल रूट हो गया ना, आंतरेतर के द्वारा, श्वसन के द्वारा, प्राकृतिक छिद्रों द्वारा, उपजीविका द्वारा और बाह्य प्रयोग एक्सटर्नल एप्लीकेशन भी होता है, है ना। तो ये छह इंपॉर्टेंट है विष के अवचारण के मार्ग। फिर माध्यम कौन कौन सी है? तो देखो भोजन में मिलाकर, मतलब भोज्य वस्तु वस्तु हो गई, पेय पदार्थ, दांतुन, कंगी, उपटन, परिषेक, लेप, माला, वस्त्र, जूते, नश्य, धूम आदि में विष मिश्रित कर शरीर में विष पहुंचाया जाता है। तो अवचारण के माध्यम मार्ग तो होते हैं छह, जैसे मुख के द्वारा, बाह्य प्रयोग के द्वारा, श्वसन के द्वारा, जबकि विष के अवचारण के माध्यम किस किस में मिलाकर अपन विष को दे सकते हैं, उसको बोलते हैं विष के अवचारण के माध्यम। फिर बात करते हैं विष कन्या। तो देखो मतलब जो जन्म से ही है ना विष का थोड़ा थोड़ा, थोड़े थोड़े विष पॉइजन का जो सेवन करता है उसको बाद में क्या विष है ना सातम्य हो जाता है, ठीक है। तो देखना जन्म काल से ही विष का सेवन कराने से कन्या विषमयी हो जाती है, क्योंकि जन्म काल से ही वो कंटिन्यू विष का थोड़ा थोड़ा सेवन कर रही है, तो विष उसके अकॉर्डिंग मतलब उसका मतलब सातम्य हो जाता है, है ना। फिर देखो इनका स्पर्श और उच्छ्वास मारक होता है, है ना, उनको सातम्य हो जाता है। फिर अगर फिर वो क्या होता है, उसका स्पर्श भी क्या होता है, मारक होता है, मतलब डेथ करने वाला होता है, मृत्यु हो जाती है अगर वो किसी को स्पर्श करेगी तो भी, है ना। फिर विष कन्या के सिर के स्पर्श से पुष्प मुरझा जाते हैं। देखो अगर स्पर्श भी कर लिया तो पुष्प मुरझा जाते हैं। विष कन्या की सैया के खटमल, वस्त्रों की जुए तथा स्नान किए हुए जल में जंतु मर जाते हैं। उसका स्पर्श डेथ देने वाला होता है, मृत्यु हो जाती है उसके स्पर्श से ही, क्योंकि वो जन्म काल से ही विष का सेवन कर रही है और उसको उसका शरीर विष के अकॉर्डिंग सात्म्य हो गया है। ओके, तो यह कंप्लीट हो गया अपना।